नमस्कार दोस्तों, my channel DC EDUCATION में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से Sk Jha science test series number 7 का अध्ययन करेंगे। इसमें 20 प्रश्न होंगे और ये सब एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन होंगे। और दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए दोस्तों, question number first, point zero zero M mole H C L घोल का पीएच मान क्या होगा? आंसर करें दोस्तों। 3 होगा, 5 होगा, 4 होगा, इनमें से कोई नहीं होगा। आंसर नंबर ए 3। पीएच मान कितना होगा? 3। Next, point zero five mole H two S O four घोल का पीएच मान क्या होगा? 1 होगा, 3 होगा, 2 होगा, इनमें से कोई नहीं होगा। आंसर करें। आंसर नंबर बी यानी 2 मोल, 2 होगा पीएच मान। निम्नलिखित घोलों के पीएच मान की गणना करें यदि इनमें हाइड्रोजन आयनों का सांद्रण one point zero into ten power minus seven mole हो तो इसका पीएच मान होगा 7 या 12 या माइनस सेवन, इनमें से कोई नहीं। आंसर करें दोस्तों। आंसर नंबर ए यानी 7। अगला क्वेश्चन है, निम्न में निम्नलिखित घोलों के पीएच की गणना करें यदि इनमें हाइड्रोजन आयनों का सांद्रण one point zero into ten power nine mole हो। A, A nine, C ten, B minus nine, इनमें से कोई नहीं। आंसर करें दोस्तों। आंसर नंबर ए यानी 9। अत्यधिक अम्लीय मिश्रण का पीएच मान होता है। अत्यधिक अम्लीय मिश्रण का पीएच मान 0, 7, 1, 14 क्या होता है दोस्तों? आंसर करें। आंसर नंबर ए यानी 0 होता है। एक सेवन दोस्तों उदासीन होता है, 7 से 14, 14 तक ये क्षारीय होता है बेस यानी, और 1 से 0 तक ये दोस्तों अम्लीय होता है। कैसा होता है? अम्लीय। अगर 0 है तो सबसे अम्लीय होगा। अगला क्वेश्चन है, एक चालक में प्रवाहित विद्युत धारा और विभवांतर के बीच क्या संबंध होता है? आई अपान वी एक नियतांक है, we into आई एक नियतांक है, वी बटे आई एक नियतांक है, वी प्लस आई एक नियतांक है। आंसर करें दोस्तों।
तो ये होता है दोस्तों विभवांतर V बराबर आई बी बराबर I R होता है, विद्युत धारा, और इसके बीच में संबंध बताना है। तो ये होगा दोस्तों आर, क्रॉस मल्टीप्लाई कराते हैं तो आर बराबर आई अपान वी. तो इसमें कौन सा आंसर होगा दोस्तों? आंसर नंबर ए, यानी आई अपान वी एक नियतांक है, आंसर नंबर ए। शुक्राणुओं का निर्माण में होता है, मूत्रवाहिनी में, वृषण में या प्रोस्टेट ग्रंथि में या अंडकोश की थैली में। आंसर करें, ये कहाँ होता है दोस्तों? वृषण में। शुक्राणु का निर्माण वृषण में होता है। फ्लेमिंग के दायां हाथ नियम में अंगूठा किस ओर दर्शाता है? लक्ष्य की दिशा, प्रेरित प्रेरित एएमएफ की दिशा, चालक की गति की दिशा यदि तर्जनी उंगली फ्लक्स की लाइनों के साथ हो, चालक की गति की दिशा यदि तर्जनी उंगली उत्पन्न ईएमएफ की दिशा की ओर हो। आंसर करें दोस्तों, आंसर नंबर सी, यानी चालक की गति की दिशा यदि तर्जनी उंगली फ्लक्स की लाइनों के साथ हो। अगला क्वेश्चन, 300 वोल्ट के एक इलेक्ट्रॉनिक पंखे का प्रतिदिन 8 घंटे तक उपयोग किया जाता है। एक दिन में उस पंखे द्वारा प्रयुक्त ऊर्जा की मात्रा यूनिट में हो, क्या होगी? यूनिट में क्या होगी? हेलो दोस्तों, किलोवाट घंटा बराबर क्या होता है? किलोवाट, किलोवाट घंटा मात्रक, मात्रक बराबर होता है वाट। क्या होता है दोस्तों सूत्र? वाट गुणे घंटा आवर बटे एक हज़ार, यानी वन थाउजेंड। क्या होता है? एक हज़ार। तो दोस्तों कितना वाट दिया है? वाट है तीन सौ, तीन सौ इंटू आवर है एट बटे एक हज़ार, एक हज़ार, एक जीरो दो जीरो दो जीरो कैंसिल कर दो, आठ तिया चौबीस, चौबीस बटे दस, एक जीरो का ख़त्म कर दो, यानी चौबीस बटे दस, एक जीरो ख़त्म करो, यानी two point, two point four, two point four unit, two point, two point four, two point four. तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी, टू पॉइंट फोर यूनिट। अगला क्वेश्चन है, प्रतिदिन 10 घंटे के लिए 200 वाट का एक इलेक्ट्रिक बल्ब जलता है तो कितनी यूनिट खपत होगी? तो कितनी यूनिट खपत होगी? तो दोस्तों यानी मात्रक निकालना है, कितनी मात्रक या यूनिट खपत होगी। यूनिट बराबर यानी वाट, वाट गुणे वाट गुणे आवर बटे आवर बटे एक हज़ार, आवर बटे एक हज़ार। तो दोस्तों कितना है वाट, यानी 200 वाट इंटू टेन अपान एक हज़ार, टेन अपान एक हज़ार, यानी दो जीरो दो जीरो ख़त्म और दस दस ख़त्म, यानी to, two unit, two unit खपत होगी। तो इसका आंसर होगा दोस्तों सी, यानी टू यूनिट। अगला क्वेश्चन है, एक हाइड्रोजन एटम में कितने न्यूट्रॉन होते हैं? एक हाइड्रोजन एटम में कितने न्यूट्रॉन होते हैं? एक तीन दो कुछ नहीं, एक तीन दो कुछ नहीं। आंसर नंबर डी, यानी हाइड्रोजन में कुछ नहीं होता है। One H one, one H one, one H one यानी एक प्रोटॉन होता है, इसमें न्यूट्रॉनों की संख्या नहीं होती है। निम्नलिखित में से कौन सा ट्रांसफार्मर का मूल अवयव नहीं है? क्रोड, प्राथमिक कुंडलन, द्वितीय कुंडलन और परस्पर अभिभाव। आंसर नंबर, आंसर करें, आंसर नंबर इसमें दोस्तों डी और सी दोनों होगा, डी और सी दोनों होगा, द्वितीय कुंडलन और परस्पर अभिभाव। अगला क्वेश्चन है, आमतौर पर वर्णांधता कलर ब्लाइंडनेस क्या है? एक अनुवांशिक प्रकृति है, एक गैर आनुवांशिक स्थिति है, जीवन शैलीगत बीमारी है प्रकाश में अनावरण के कारण। कलर ब्लाइंडनेस, यह आंसर नंबर ए, यानी एक अनुवांशिक प्रकृति है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा द्विपरमाणविक है? आर्गन, फ्लोरीन और हीलियम, मीथेन। आंसर करें, आंसर नंबर सी, यानी फ्लोरीन। निम्नलिखित में से कौन सा द्विपरमाणविक है? कौन है? फ्लोरीन। लोहे में जंग का रंग कैसा होता है? जंग का कैसा रंग होता है? लाल ग्रे होता है, लाल नीला होता है, लाल भूरे रंग का होता है, लाल पीला होता है। कैसा होता है दोस्तों? ये आंसर नंबर सी, यानी लाल भूरे रंग का। अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन, प्रोटीन का एक अभिन्न अंग है। एंटीबॉडी, कोशिका झिल्ली, एंजाइमों, इनमें से कोई नहीं।
प्रोटीन ना तो एंटीबॉडी है, ना एंजाइम है, ना कोशिका झिल्ली है, इनमें से कोई नहीं। आंसर नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, किसी तत्व का परमाणु क्रमांक तीन है, किसी तत्व का परमाणु क्रमांक तीन है, किसका है? बोरान, लिथियम, बेरिलियम, सोडियम। तो परमाणु क्रमांक तो हाइड्रोजन, हीलियम दो हो गया और लिथियम या लाइन तीन हो गया, तो किसका होगा दोस्तों? लिथियम का। आंसर नंबर बी। मॉस का पूर्ण रूप क्या है? इसकी फुल फॉर्म बतानी है, बताइए दोस्तों। यह है दोस्तों आंसर नंबर ए, यानी metal oxide semiconductor, metal oxide semiconductor यानी एम ओ एस का पूर्ण रूप है। अगला क्वेश्चन है, जर्मेनियम का प्रयोग मुख्यतः किया जाता है मध्यस्थ में, अर्धचालक में, चालक में, बिन संवाहन में, किसमें किया जाता है? आंसर नंबर बी, यानी अर्धचालक में जर्मेनियम का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब का सूत्र फिलामेंट आमतौर पर टंगस्टन का क्यों बना होता है? क्या कारण है टंगस्टन का बनाने के लिए? आंसर नंबर बी, यानी इसकी उच्च प्रतिरोधकता तथा गलनांक के कारण, उच्च प्रतिरोधकता तथा गलनांक के कारण ये फिलामेंट का बनाया जाता है। ये लास्ट क्वेश्चन था दोस्तों। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों को शेयर करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। जय हिंद दोस्तों। ये आने वाले NTPC railway group D exams के लिए अति अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। जय हिंद।